Provision for depreciation last में करेंगे हम, पहले हम करेंगे ये क्वेश्चन हो गया। हाँ, परचेज मशीन अस्सी हजार रुपए और चार्जेस depreciation हो जाएगा ये, इसे करना ला, अगली क्लास में पूछेंगे। रेक्टिफिकेशन तो बाद में करते हैं, पहले करते हैं हम ये हो गया। ये भी होमवर्क में लिखिए, तो ट्राई नहीं करोगे तो नहीं होगा। चलिए चेंज मेथड पे आ जाते हैं। अब इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में चेंज मेथड आने के ज्यादा से ज्यादा चांसेस है। क्लियर है? हम्म। चलिए सर चेंज मेथड देखते हैं। जिसका जो भी डाउट आए कमेंट कर दीजिएगा। हम्म, सबसे पहले चेंज मेथड होता क्या है ये समझ ले। चेंज मेथड क्या है, मान लो एक कंपनी है that is X Y Z limited, इसने मशीनरी खरीदा।
सपोज करो एक लाख रुपए का, एंड ही डिसाइडेड कि भैया depreciation लगेगा टेन परसेंट एस एल एम। तो लास्ट के एंड में हर किसी के एंड में depreciation दस हजार, नाव कितने लगे बचे नब्बे हजार। फिर से एंड में depreciation कितना लगेगा दस हजार, बचा कितने अस्सी हजार। नाउ कंपनी डिसाइड यार slm नहीं लगाते हम wdv लगाते हैं। दो साल पहले जब ई एस सिक्स में कवर होता था तो बहुत झंझट था इसके अंदर, हमें पीछे वैल्यू से कैलकुलेट करना होता था, अब बिल्कुल सिंपल हो चुका है ये। अब इसके बाद हमारे पास मान लेते हैं हमने इस बार सोचा यार अब wdv लगाते हैं। अब wdv का मतलब रेट सेम नहीं रहेगा, इसकी मर्जी है कुछ भी करे। इसने बोला अरे भाई wdv पंद्रह परसेंट से करेंगे, तो यहीं से wdv चालू हो जाएगा। एंड में क्या होगा हमारा depreciation. अब अस्सी हजार पे सीधा पंद्रह परसेंट चालू हो जाएगा, बारह हजार माइनस करोगे तो बचा अड़सठ हजार। अब आगे टू बी कंटिन्यू क्या लगेगा हमारा wdv fifteen percent. तो इसी मेथड को क्या बोला जाता है हमारा चेंज मेथड। शुरू से कोई और मेथड लग रहा था, साल के बीच में या किसी भी टाइम हमने अपना मेथड ही बदल दिया। अब ये मेथड आपका slm से wdv भी हो सकता है, wdv से slm भी हो सकता है, रेट कुछ भी हो सकता है, कम भी और ज्यादा भी। तो चलिए इस क्वेश्चन के हेल्प से समझते हैं। कहता है good luck limited purchase a machinery Jan सत्रह, एक एक दो हजार सत्रह। सर कितने का खरीदा? वन नाइंटी फोर का, और इस मशीनरी पे स्पेंड कर दिया छह हजार, तो मशीनरी की कीमत हो गई टोटल जाके दो lakh. Now addition machinery costing एक लाख परचेज एक जुलाई उन्नीस, एक सात दो हजार उन्नीस में एक और एम टू खरीद लिया जिसकी कीमत है एक लाख। द मशीनरी परचेज जनवरी सत्रह, यानी इसकी बात कर रहा है, has been auctioned for rupees one lakh. Auction का मतलब भी होता है सेल कर देना, ठीक है, नीलाम कर देना। तो आपने इस वाले मशीनरी को बेच दिया साहब, इस वाले मशीनरी को सोल्ड कर दिया। कब बेच दिया आपने इस मशीनरी को? आपने इस मशीनरी को कहता है ऑन परचेज एंड एक जुलाई उन्नीस, यानी सर एक सात दो हजार उन्नीस में इसको बेच दिया आपने, और कितने का बेच दिया सर? वन लाख का। ध्यान रखिएगा इस बात को, आगे जब करेंगे तो यूज होगा। ऑन द सेम डेट एक मशीनरी परचेज किया डेढ़ लाख का। सेम डेट मतलब व्हाट? एक सात दो हजार उन्नीस को मशीनरी कितने का खरीद लिया हमने? डेढ़ लाख का। दैट इज ये हो गया हमारा एम थ्री, तीन मशीनरी हो गई।
Depreciation was provided, depreciation 10% original cost. Original cost कौन सा? slm। फिलहाल अभी slm लग रहा है 10% के हिसाब से। No depreciation need to be charge in the year of sale of machinery. जिस साल मशीनरी को बेचेंगे उस साल depreciation लगाने की कोई जरूरत नहीं है। तो देखो मैंने 1/7/2019 में बेचा है, तो जो भी 3 महीने 6 महीने का जो भी depreciation लगेगा नहीं लगाना, क्योंकि इस साल बेचा गया है। आगे कहता है for the part of the year when machinery use, however the company charge change method, change कर रहा है wdv method में 15% फ्रॉम स्ट्रेट लाइन मेथड, और ये चेंज करना चाह रहा है 1/1/2020 से respectively. So the machinery account 17 से लेके 20 तक का बनाना है। ठीक है, समझ में आया क्वेश्चन? एक बार मैं लाइन फिर से depreciation चार्ज वाला मैं पढ़ देता हूं। No depreciation need to be charge year of machinery, year of sale of machinery part the year machinery was used, जिस साल बेचोगे। कई बार ऐसा भी बोला जा सकता है कि in the year machinery purchase full year depreciation should be charge. मतलब अगर आपने ये खरीदा है जुलाई में तो आपको पूरे साल का लगाना होगा, उस टाइम पे ये बोल देगा। ठीक है, चलिए अब depreciation लगा ले एक एक करके। अब हमारा अकाउंटिंग ईयर, अब बताए कहीं पे क्या अकाउंटिंग ईयर बताइए जल्दी से। नहीं, मार्च में खत्म हो रहा है या दिसंबर में बताइए। एनुअली 31 दिसंबर। कहता है कि स्ट्रेट लाइन अपीयर एक एक दस शो द मशीनरी अकाउंट 12 से 17, और depreciation दिसंबर वाली बात कहां लिखी है? ये रहा। अगर ये लाइन नहीं कहता तो जो आपको ईयर है ना इससे समझना होता। दो तरीके से ईयर बोलते हैं, ऐसे बोलता है 2018 19 से टू 2020 21, अगर ऐसे देता है वो तो, तो ये मार्च वाला है क्योंकि इसमें 2 साल आ जाते हैं एक में। अगर ऐसे देता है 17 से 20 तो इसमें 17 में एक ही साल आ रहा है, तो ये जनवरी वाला है, ये ध्यान रखना है आप, ठीक है ना। हालाँकि क्वेश्चन बोलेगा, कई बार नहीं बोले तो एग्जाम में तो करना है क्वेश्चन हमें। हाँ, 2000 तो मैंने 19 क्यों लिया, 17 में। 1 जनवरी 2017 को मैंने ऑक्शन किया है। एक मिनट, डेट गलत ना हो जाए। 1 जुलाई को एडिशन कॉस्टिंग 1 लाख रुपए परचेस मशीनरी 1 जुलाई 19 में हमने बेचा है, ठीक है। 31/12/17 में depreciation लगेगा। अभी फिलहाल slm चल रहा है, डिसीजन हुआ 2020 में जाके, तो 20 में wdv लगेगा, अभी तो slm ही चलेगा। दैट इज 20% यानी एक अस्सी। एक एक दो हजार फिर से depreciation लगेगा 31/12/2019। लेकिन आप ध्यान से देखिए, एक मिनट, अठारह अठारह बचे कितने, अब आ गया इस साल बेचने वाला 1/1/2019 और हमने बेच दिया 1 जुलाई को, 1/7/2019। और क्वेश्चन साफ-साफ कहता है जिस साल आप बेचोगे depreciation चार्ज तो नहीं करेंगे भाई depreciation, इतने टाइम तक इसने भले ही इस्तेमाल किया नहीं करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन कह रहा है कितने का बेच दिया, ये बीस एक साठ आएगा, ठीक है। तो 60,000 रुपए का क्या हो गया यहाँ पे लॉस। देखिए, ठीक है, आगे बढ़ जाए। अब इस पे depreciation लगाएंगे 31/12/2017 को, कितने महीने का सर, 6 महीने का या 7 महीने का, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, कितने महीने का, 6 महीने का। तो अभी तो slm ही चलेगा, दैट इज 5000, बचा कितने 95। एक एक दो हजार अठारह, इकतीस बारह दो हजार अठारह, अभी भी slm चलेगा, दस हजार, दैट इज 85,000। एक एक दो हजार उन्नीस से इकतीस बारह दो हजार उन्नीस, अभी भी slm ही चलेगा, दैट इज आपका 75,000। एक एक दो हजार बीस, अब इस साल बदल जाएगा, इकतीस बारह दो हजार बीस, अब slm नहीं लगेगा, 15% के हिसाब से wdv लगेगा। तो 75,000 पे 15% 11,250, ये आ गया तिरसठ सेवन फिफ्टी।
पहले बड़ा लफड़ा था इसके अंदर ना, बहुत लफड़ा था पहले इसके अंदर, हमें रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट जाना पड़ता था, चेंज मेथड का इंपैक्ट लेना पड़ता था, लेकिन ए एस टेन के अंदर ये सब खत्म कर दिया गया। बोला भैया जब से चेंज हुआ तब से लगाओ। इस पे depreciation लगेगा इकतीस बारह दो हजार उन्नीस, छह महीने का, दैट इज पिचहत्तर सौ रुपए। बचा कितने? एक लाख बयालीस हजार पाँच सौ। एक एक दो हजार बीस, अब इकतीस बारह दो हजार बीस, तो अब तो सीधा wdv ही लगना है। एक बयालीस पाँच सौ पे कितने परसेंट? ट्वेंटी, पंद्रह, इक्कीस तीन सौ पिचहत्तर, one two one one two five. पुरानी बुक जिन बच्चों के पास है ये क्वेश्चन होगा, लास्ट ईयर कई बार पेपर में आया हुआ है, वहां पे सॉल्यूशन देखोगे तो कुछ अलग मिल सकता है, हो सकता है पुराने वाले तरीके से चेंज करके करा हो, क्योंकि ये चेंजेस आया हुआ है सिलेबस के अंदर, उसके अकॉर्डिंग किया हुआ है। पुरानी बुक जिन बच्चों के पास होगा उसके अंदर इसका करने का तरीका बिल्कुल अलग होगा, तो ध्यान रखिएगा। हम्म। चलिए सबसे पहले लिख ले बैलेंस, कब लिखें? एक एक सत्रह, क्या लिखें? टू बैंक, कितने का खरीदा साहब? दो लाख। इकतीस बारह को depreciation लगा दे, depreciation बीस हजार। अब हमें देखना है एम टू कब खरीदा, इसी साल खरीदा है क्या? बिल्कुल हाँ, एक सात सत्रह को ही खरीद लिया हमने एम टू। एम टू लिख देते हैं एक लाख, इस पे भी depreciation लग गया, कितने लगा? पांच हजार। और ये ना एग्जामिनर का सबसे ज्यादा पॉपुलर क्वेश्चन है जो पूछा जाता है, सिंपल वाले बहुत रेयर पूछे जाते हैं, ये सबसे पॉपुलर रहता है उनका। अब तो चेंज रिवाइज वाला भी आ गया, वो भी पूछते हैं। बैलेंस सीडी टू सेवेंटी फाइव, इकतीस बारह, ठीक है। अब आ जाओ एक एक अठारह, टू बैलेंस बीडी, कितने रुपए आएंगे? टू सेवेंटी फाइव। क्या एम थ्री अठारह में खरीदा है? चेक करो, उन्नीस में कुछ नहीं खरीदा एम थ्री में, तो सर वेरी सिंपल, हमारा ये एज इट इज depreciation लग जाएगा।
कब लगेगा सर? इकतीस बारह। पहले पे बीस हजार, दूसरे पे दस हजार। सीडी निकाल लेते हैं। Two seventy five, two seventy five आ जाते हैं। तीस हजार माइनस करोगे तो टू फोर्टी फाइव। एक एक दो हजार उन्नीस, टू बैलेंस बी डी कितने रुपए आ गए? टू फोर्टी फाइव। अब तीसरा मशीन क्या खरीदा है? बिल्कुल एक सात दो हजार टू बैंक कितने का खरीदा है? दैट इज एम थ्री है, वन फिफ्टी का खरीद लिया। अब depreciation की बात करते हैं तो इकतीस बारह, इकतीस बारह, अब तीन तीन depreciation. क्या बेचा भी इसी साल है हमने? बेचा भी है तो पहले हम बेचेंगे फिर depreciation लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले बेचा कब है हमने? एक सात उन्नीस, बाय बैंक से, क्योंकि depreciation तो लगा नहीं इस पे। सेल कितने का, और एक सात को ही उन्नीस में हमें हो गया बाय प्रॉफिट एंड लॉस से लॉस कितने का? साठ हजार का। अब depreciation लगाएंगे इकतीस बारह बाय, अब वन पे नहीं लगेगा, अब टू पे लगेगा सिर्फ दस हजार, और इकतीस बारह को ही बाय depreciation नंबर अब किस पे लगेगा? थ्री पे। और थ्री पे देखो पहले साल में कितना है, सेवेंटी फाइव हंड्रेड। चलो three ninety five, three ninety five by balance C D इकतीस बारह minus one sixty minus ten thousand minus seventy five hundred, दो सत्रह पाँच सौ। अब ये डेट पे आ गया हमारे पास।
एक एक बीस to balance B D two one seven five hundred. अब थर्टी वन ट्वेल्व को depreciation लग जाएगा, by depreciation number two and by depreciation number three. अब टू पे जो depreciation है that is ग्यारह हजार दो सौ पचास एंड थ्री पे जो है that is इक्कीस हजार तीन सौ पिछहत्तर, क्योंकि यहाँ पे क्या लग चुका है, wdv लग चुका है। चलिए बस, और तो है नहीं हमारे पास कोई मशीनरी, क्योंकि बिक गया है एक तो। Two one seven five double zero, two one seven five double zero by balance C D minus ग्यारह दो सौ पचास माइनस इक्कीस तीन सौ पचहत्तर, one eight four eight seven five, इकतीस बारह। ठीक है, तो ये था हमारा चेंज मेथड। अब आपको लग रहा होगा इसमें कुछ ज़्यादा है ही नहीं। अगर आप बेसिक बेसिक क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रखी है आपने तो आपको फील होगा सर इसमें तो कुछ ऐसा है नहीं, बस सिंपल सा ये चीज़ है, जहां मेथड चेंज हुआ वहां से रेट चेंज कर दो और नॉर्मल क्वेश्चन करते जाओ। जैसे पहले प्रॉफिट एंड लॉस निकालते थे अब वैसे निकालेंगे। मैं अगेन कह दूं जो पुरानी बुक है वहां पे करने का तरीका बिल्कुल अलग था इसका, तो नई बुक वाले बच्चों को तो सेम दिखेगा, लेकिन पुरानी बुक वाले बच्चे परेशान हो सकते हैं। तो ये पुरानी बुक वाले बच्चे, या कहीं से होता है ना कई बार पीडीएफ आ जाता है पुराने फोटो इमेजेस, तो वहां पे बोलोगे सर ऐसे कराए, वो वो मेथड पुराना था, अब मेथड चेंज हो चुका है करने का। ठीक है, चलिए किसी को कोई डाउट? सर एक्स्ट्रा क्लास है संडे को होती है, क्लास नाइन बजे तक स्टार्ट हो गई थी। हाँ बस मैंने रखा था क्योंकि मैं चाह रहा हूँ जल्दी से जल्दी आपका सिलेबस नवंबर के पंद्रह सोलह, जैसे कि दिवाली के बाद जो कुछ सेशन जाता है उसके बाद तो रेगुलर क्लास हो जाएगी। नवंबर से लेके आपका पंद्रह नवंबर के बाद रेगुलर क्लास। मेरा टारगेट है कि भैया एक दिसंबर को आपका सिलेबस खत्म, जो भी आपका सोलह सत्रह से एग्जाम हो रहा है, एक या हार्डली मेरा लास्ट टारगेट है पांच दिसंबर को लाइव में खत्म कर देंगे रेगुलर क्लास लेके। ठीक है, चलिए अब देखो ये वाला मेथड होमवर्क में दे रहे हैं, एग्जाम में आया हुआ है। अब wdv से slm, इससे कोई मतलब ही नहीं है, जैसे करना है करोगे आप। ये वाला भी नहीं करेंगे, ये वाला भी होमवर्क में है, मैं लिखता जा रहा हूं होमवर्क में, तो आप होमवर्क ट्राई जरूर करेंगे, ठीक है ना, नहीं तो फिर दिक्कत होगी। Depreciation sale of assets change method, ये भी होमवर्क में है। प्रोविजन फॉर नहीं, ये होमवर्क में नहीं, क्योंकि इसमें प्रोविजन फॉर depreciation अभी सिखाया ही नहीं मैंने आपको। टोटल कितने क्वेश्चन है?
थर्टी वन है। चलो ये ज्यादा लंबा नहीं खींचेगा। ट्यूसडे भी सुबह क्लास रहेगी। ट्यूसडे कब सुबह क्लास रहेगी? सुबह नौ बजे ही रखेंगे ट्यूसडे को। रीजन, ट्यूसडे सुबह नौ बजे, एक मिनट, उस दिन दशहरा है। मैं अनाउंसमेंट डालूँगा, अभी ट्यूसडे का कंफर्म नहीं है क्या रहने वाला है, मैं अनाउंसमेंट डाल दूँगा, ठीक है। तो कैसे रखेंगे। मंडे का भी मैं अनाउंसमेंट डाल डाल दूँगा, पहले ही पता चल जाएगा कि कब रहेगी क्लास, क्योंकि ट्यूसडे दशहरा है, शाम को रख नहीं सकते, और सुबह का भी मेरा कुछ कंफर्म नहीं है, तो उसके अकॉर्डिंगली मैं चल रहा हूँ, ठीक है। तो ये हम चेंज मेथड के तीन क्वेश्चन आज ही ट्राई करोगे तो होगा। अब स्टार्टिंग में चलते हैं सर, क्या क्या था हमारा सिलेबस के अंदर और क्या क्या कर लिया, टिक मार लेते हैं एक बार। देखो ग्यारहवीं बारहवीं वाले में हमें ज्यादा मेहनत नहीं करी और नहीं करना ही चाहिए, क्यों? क्योंकि उसके अकॉर्डिंग देखो पहले हमने ये वाला मेथड कर लिया दोनों। नंबर दो पे मैंने बोला था क्या कराऊँगा मैं, चेंज मेथड, तो आज हमने ये भी कर लिया। जैसे ही चेंज मेथड और इसके खत्म होंगे, मैं नंबर तीन पे आपको रिवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स वाला कॉन्सेप्ट कराऊँगा, जो कि बाद के क्वेश्चंस हैं। और जैसे ही रिवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स खत्म होगा, फिर मैं प्रोविजन और फिर डिस्पोजल, यही सीक्वेंस में लेके चलने वाले हैं। नहीं तो स्टूडेंट क्या करते हैं, अभी तक समझ में आता है और बुक के अंदर सबसे पहले सिस्टमेटिक नहीं है, सीधा प्रोविजन फॉर depreciation दे देता है, जिसमें दो से तीन अकाउंट बन जाते हैं। तो बच्चा ये तो सीख लेता है, प्रोविजन फॉर depreciation देख के फिर वहाँ उलझ जाता है, बोलता है फिर चैप्टर टफ है। अभी तक आप इसमें और इसमें देखोगे ऐसा कोई मेजर, ऐसा बहुत बड़ी चीजें चेंजेस नहीं है और सिंपल चलता आ रहा है। ऐसा ही आपका वो वाला चेंज चलेगा। एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस इसके या इसके हैं इस बार, ठीक है। तो चलिए।